जैसी कृष्ण भविश्य का निर्धारन करते हैं तो आईए आज हम भी हमारे पैरों की रेखाओं के बारे में जानते हैं और अपने भविश्य की पड़ताल करने की कोशिस करते हैं जानने से पहले यदि आपने अभी तक कृष्ण चक्ष्य चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपके पैरों में भी ऐसी कोई रेखा या चिन नजर आए तो कमेंट में जैसी कृष्ण जरूर लिखें तो सबसे पहले बात करते हैं पैरों की बनावट के विशे में शुब पैरों की बनावट सुन्दर सभी अंगलियां क्रम से हलकी छोटी गुलाबी रंकी होती है पैरों का तला थोड़ा गद्देदार होना चाहिए पैर को गीला करके जमीन पर रखने पर बनावट कुछ इस प्रकार की हो अर्था पूरा पैर जमीन को नैच हुए अंगलियां बे अंगुठा भी थोड़े से उठे हुए रहें यदि आप एक इस्त्री है तो पैर के उपरी हिस्से पर हलके भूरे रोम हो यदि आप एक पुरुष है तो गहरे भूरे, काले और थोड़े बड़े लेकिन कम घने रोम शुब माने जाते हैं पैरों के नाकुन नीचे की ओर जुके हुए नै होकर सीधे अत्वा थोड़े उठे हुए हो तो यह शुब लक्षन माने जाते हैं सामनितया दोनों तलवों को इस प्रकार मिलाने पर सिर्फ बीच का ही हिस्सा आपस में मिलकर ब्रत्त का अर्थात एक गोल चिन बनावे तो यह अक्षय धन का सूचक होता है अर्थात ऐसे जातक के पास सदेव खूब धन रहता है व्यक्ति कभी भी गरीबी का सामना नहीं करता है प्राय पुर्षों में दाई पैर पर बनी रेखाएं बे चिन बरत्मान समय बे भविश्य के बारे में तथा बाई पैर की रेखाएं पूर्व जन के करमों के आधार पर मिलने वाले लाबों को बताती है वहीं यही रेखाएं इस्त्री के पैरों में बाई और बरत्मान बे भविश्य को तथा दाई पैर की रेखाएं पती की ओड से मिलने वाले लाब को दिखाती है अगर किसी व्यक्ति के दोनों पैरों में एक समान दिखने वाली रेखाएं हो तो ऐसा जातक अत्यंत बुद्धि मानी से सफल तथा सम्रद्ध जीवन जीता है पैरों की रेखाएं जितनी गहरी, लंबी, इस्पष्ट होती है व्यक्ति के राजयों की संभावना उतनी ही प्रबल हो जाती है अब पैरों के शुब लक्षणों की बात करते हैं तो पहला जो शुब लक्षण आता है वह है पद्म रेखा का लक्षण यहात में धन रेखा होती है, उसी प्रकार पैरों में पद्म रेखा होती है यह रेखा एडी के निचले भाग से प्रारंब होकर अंगुटे तक जाते हुए पैर को दो हिस्सों में बांट देती है जिस भी जातक के पैरों में यह निशान देखने को मिलता है यह रेखा होती है, ऐसा जातक देश विदेश में प्रसिद्ध होता है और राजा के समान एश्वर्यपून जीवन जीता है दूसरा शुब चिन त्रिशूल का होता है, जैसा कि हतेली में भी त्रिशूल के निशान को बहुत शुब माना गया है कई जातकों के पेरों में त्रिशूल का निशान देखने को मिलता है, जो हाथ के निशान से अधिक सौभाग गिशाली माना जाता है तो पेरों के बीचों बीच से एक रेखा निकले तथा आगे जाकर अंगूठे, मध्यमा, अनामे का अत्वा कनिश्टिका के नीचे त्रिशूल जैसा बना ले इनमें आप पांचों उंगलियों के नीचे अर्थात अंगूठे के सहे चारों उंगलियों के नीचे भी यदि त्रिशूल जैसा बना लेती है तो ऐसा जातक बहुत अधिक धार्मेक बिविद विश्यों का ज्याता बड़ा योगी अथवा सन्यासी होता है ये जातक खूब धन्बान होते हैं लेकिन फिर भी संसार में इनका मोह कम ही देखा जाता है यह त्रिशूल इनको इस प्रकार से और अधिक विशेस बना देता है तीसरा चिन है चक्र का निशान यदि जातक के तलबों में किसी भी स्थान पर रेखाओं का इस प्रकार से एक चक्र जैसा बनता नजरावे तो ऐसा जातक देश विदेश में गूमने वाला, यात्राओं से लाब कमाने वाला, उच्चे पदादिकारी तथा तेजस्वी होता है ऐसे जातकों की आँखों में अलग ही चमक तता चहरे पर तेज दिखाई देता है ऐसे जातक बहुत अधिक उर्जावान तता सहसी देखे जाते हैं पांचवा और अत्यंत शुब चिन है कि कई बार रेखाएं मिलकर जातक के तलबों में एक चिन बनाती हैं जिसे स्वस्तिक का चिन खहते हैं स्वस्तिक जैसा कि हमने देखा है हर त्योहार पर हर किशी विशेश समय पर स्वस्तिक के चिन को अत्यदिक महत्पून माना जाता है उसी प्रकार का लाव यह चिन पेरों में देता है यदि यह चिन किसी जातक के पेरों में इसपस्ट और निर्दोश बना हुआ देखा जाए तो ऐसा जातक देविये गुणों से संपन होता है जीवन में अनेकों ऐसे कारे जातक के द्वारा किये जाते हैं जो जातक कि मृत्यू के पशाद भी लोगों द्वारा याद किये जाते हैं ऐसे जातक स्वस्तिक वाले पेर को आगे बढ़ा कर किसी भी कारे को करना आरंब करते हैं तो वह कारे अवश ही सफल होता है चाहे वैकार स्वयम्द का हो, अत्वा किसी दूसरे का कारे हो, तो प्राय सफलता इनके कदमों के नीचे देखी जाती है किसी भी शुबकार जैसे व्यापार का आरंब करना हो, ग्रह प्रवेश हो, मंदर निर्मान, अन प्राशन संसकार, जात कर्म संसकार ऐसे जातकों के हातों से यदी करवाया जाए तो यह कार अवश्य ही सफल होते हैं कुल मिलाकर सभी चिन्नों में से यह सर्व स्रेष्ट चिन्न माना जाता है बशर्ते कि यह चिन्न निर्दोश हो अगली रेखा जिसे गज रेखा के नाम से जाना जाता है इस रेखा की पहचान यह होती है कि यह हाती की सूड के समान एक रेखा दिखाई देती है जो कि AD की और इस प्रकार मुर्ती है कि हाती की सूड के समान यह नजर आती है यह रेखा जातकों को वाहनों के माध्यम से अर्थात जो वाहन होते हैं अत्वा सबारी जिसे हम कह सकते है उसका शौक भी देती है तथा उनके माध्यम से मिलने वाले लाभों को भी दिखाती है ऐसा जातक यदि पशुओं का ब्यापार वाहनों का ब्यापार करें या पशुओं के लिए कोई charitable trust बनाए तो दिन दूनी राज चोगनी तरक्की करता है ऐसे जातकों को वाहनों का शौक तो होता ही है साथ ही ऐसे जातक के पास अलग-अलग प्रकार की गाडियां गाडियों का शौक या गाडियों के ब्यापार जैसा कारें ऐसे जातक यदि करें तो उनको अवश्य ही देश-विदेश में सफलता प्राप्त होती है तो इस प्रकार ये कुछ चिन्व रेखाएं हैं जो कि सामुद्रिक शास्तर में बताई गई है यदि आपके पेरों में भी ऐसी रेखाएं या चिन्व नजर आती है तो आप बधाई के पात्र हैं कृष्ण चक्ष्यू चैनल आपको आपके उत्तम भविश्य के लिए शुप सेवाद जैसी कि तो ईवाद जैसी कि